नमस्कार, आप सभी का स्वागत आपके अपने YouTube channel RNS education news में। इस वक्त का बड़ा अपडेट है दोस्तों, चिकित्सा विभाग राजस्थान नई भर्ती को वित्तीय स्वीकृति दी गई है। इस वक्त की बड़ी खबर, डिप्टी सीएम दिया कुमारी जो वित्तीय भार भी संभालती यानी कि वित्त मंत्रालय भी उनके पास है, तो डिप्टी सीएम वित्त मंत्री दिया कुमारी का बड़ा फैसला, नए भर्ती पदों को मंजूरी दे दी गई है। कितने पद हैं, कौन सी भर्ती के लिए चीज़ें की जाएंगी, तो इस वक्त का बड़ा अपडेट है। सबसे पहले देखिए दोस्तों, उप मुख्यमंत्री दिया कुमारी ने दी 1220 चिकित्सा अधिकारियों की भर्ती के लिए वित्तीय स्वीकृति। डॉक्टर्स की भर्ती होगी। हमने कुछ दिन पहले आप लोगों को बताया था कि डेंटल और चिकित्सा अधिकारी एमबीबीएस की भर्ती आएगी और वो बात सही साबित हो रही है आप लोगों के सामने। नई भर्ती के लिए वित्तीय स्वीकृति डिप्टी सीएम जो हैं दिया कुमारी जी, उन्होंने दे दी है। पूरी खबर ये है, आप लोग देखें। उप मुख्यमंत्री और वित्त मंत्री दिया कुमार ने सत्तर हज़ार सरकारी नौकरी देखने की जो बजट घोषणा थी उसको मूर्त रूप देने के क्रम में आज चिकित्सा अधिकारियों के 1220 रिक्त पदों पर भर्ती करने के लिए प्रस्ताव को वित्तीय स्वीकृति देकर युवाओं को तोहफा दिया है। और यह भर्ती लिखित परीक्षा के माध्यम से आर यू एच एस यानी कि राजस्थान हेल्थ यूनिवर्सिटी के माध्यम से की जाएगी। 1220 पद होंगे। हालांकि पद कम है क्योंकि बीजेपी सरकार ने घोषणा पत्र में वादा किया था कि वो 15,000 डॉक्टर्स की भर्ती करेगी, तो कम से कम इन 1200 पदों को लगभग 6000 तो करना ही चाहिए ताकि अधिक से अधिक जो एमबीबीएस पास आउट अभ्यर्थी हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा मौका मिल सके। तो फिलहाल 1220 पदों पर यहाँ पर इस स्वीकृति दी गई है। एमबीबीएस के जितने भी अभ्यर्थी इस चैनल से जुड़े हैं उनसे यही कहूँगा कि आप लोग जो है कोशिश शुरू कर दीजिए ताकि और जो भर्ती पद हैं चिकित्सा अधिकारी भर्ती में बढ़ कर के मिल सकें। फिलहाल 1220 पदों पर विज्ञापन बहुत जल्द जारी होगा, ठीक है। वित्त विभाग के शासन सचिव नरेश ठकराल ने बताया कि चिकित्सा विभाग की ओर से प्राप्त जो प्रस्ताव था उसके आधार पर 1220 चिकित्सा अधिकारियों के पदों को भरने की सहमति जताई जताई गई है और उसका सहमति इन्होंने दे भी दी है। और बजट भाषण में सत्तर हज़ार सरकारी नौकरियों की घोषणा की गई थी सरकार की तरफ से, और इसी क्रम में ये जो है उक्त पदों की भर्ती के लिए वित्तीय स्वीकृति जो जारी की गई है। ये देख सकते हैं आज लोगों आज के जो डीआईपीआर है यानी कि सूचना और जनसंपर्क विभाग का जो समाचार पत्र है उसमें भी ये जानकारी आई है। 1220 जो पद हैं उन पर यह भर्ती एमबीबीएस डॉक्टर्स की आएगी, यानी कि मेडिकल ऑफिसर्स की जो है रिक्रूटमेंट किया जाएगा। इस वक्त का बड़ा अपडेट है। सबसे पहले RNS Education News आप तक ये जानकारी पहुंचा रहा है। इस वीडियो को शेयर कर दीजिए और जितने भी एमबीबीएस पास आउट अभ्यर्थी हैं वो भाई अपनी जो तैयारी है वो अब शुरू कर दीजिए, क्योंकि आरयूएचएस जब विज्ञापन जारी किएगा तो दो महीने के अंदर जो है सारे काम कर देगा। पिछली बार इन्होंने मात्र 93 डेज में तिरानवे दिन के अंदर सत्रह सौ पैंसठ लोगों के विज्ञापन भी जारी कर दिए थे।
परीक्षा भी करा ली थी और नौकरी भी दे दी थी 93 या 94 डेज के अंदर, यानी कि 100 दिन से कम दिनों के अंदर पूरी भर्ती को कंप्लीट कर दिया था चिकित्सा अधिकारी आरयूएचएस की। तो टाइम नहीं मिलने वाला फिर आपको, और योग्यता आप सबको पता है, ठीक है, MBBS pass out registration होना चाहिए, बस यही चाहिए। पेपर होगा लिखित परीक्षा के माध्यम से, ठीक है। तो ये जानकारी थी आप सभी के लिए। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। ये जानकारी आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर देख सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया। जय हिंद दोस्तों, जय भारत।